जौनपुर में भतीजे ने चाचा की गोली मार कर हत्या कर दे मेरगन थानाचेत के बबनियाओ गाउं में जमीनी विबाद में रात देड़ बजे गोली चलने से अतुल सिंग की घटनास्तल पर ही मौत हो गई एक महिला भिगायल है जिसे जिलास पताल रेफर किया गया था वहाँ इस्तिती नाजुक देखते हुए उसे ट्रामा सेंटर रेफर कर दिया गया सूचना पाकर पुलिस ने मौके पर पहुँच कर आरोपी की तलास में जुड़ गई आरोपी मिर्तक का भतीजा है मेरगन बबनियाओं में अतुल सिंग पुत्तस्वरगी कृष्णा देव सिंग जो मोल रूप से ग्राम महरूप उर्थाना जफराबाद के मोल निवासी है काफी दिनों से अपनी बहन के घर ग्राम बबनियाओं में निवास कर रहे थे अतुल सिंग के सगे भतीजे सूरज सिंग उर्फ पुत्तसान सिंग निवासी महरूप उठाना जफराबाद ने अपने एक साथी बकाटू उर्फ टाइगर कचिगाउ उठाना जफराबाद के साथ मिल कर फाइरिंग कर दी जिससे उगंभीर रूप से घायल हो गए पर जनों द्वारा उन्हें सियाचिसी मचली सहल ले जाया गया जहां इस्तिती नाजुक देख अतुल को जिला सप्ताल रे फर्किया गया जहां उनकी इलाज की दवरान मौथ हो गई इस घटना में मुख रूप से आरोपी सूरज उर्फ परसान सिंग को पुलिस ने हिरासत में ले लिया बकाटू की तलास में पुलिस जुटी हुई है मिर्ता कतुल सिंग का बिवाह नहीं हुआ था अपनी बहन के यहां वो निवास कर रहे थे अपने हिस्से की जमीन बेचने वाले थे इस बास से नारा सूरज ने अपनी पैत्रिक जमीन बचाने के लिए अपने सगे चाचे आतुल सिंग की हत्या खर दी ताकि वह अपने हिस्से की जमीन ना बेच सकी तीन अगस्त दो हजार बाइस की रात में थाना मीर गंच अंतरगत ग्राम बभनियाव में अतुल सिंग पुत्र स्वरगिये कृष्ण देव सिंग जो मूल रूप से ग्राम महरूपूर थाना जफ्राबाद के लिवासी हैं और विगत काफी कई वरसों से अपने बहन के घर ग्राम बभनियाव में दिवास कर रहे थे रात में इनके सगे भतीजे सूरज सिंग उर्फ प्रशांद सिंग निवासी ग्राम महरूपूर थाना जफ्राबाद के द्वारा अपने एक साथी बाकाटू रूफ टाइगर निवासी कच गाउं थाना जफ्राबाद के साथ मिलकर उनकी उपर फाइरिंग कर दी जिससे वो गंभी रूप से खायल हो गए और उनको इराज के लिए परिजनों द्वारा सिर्शी मचली शहर ले जाए गया वहां से उनको रेफर किया गया जिला स्पताल में उप्चार के दोरान उनकी व्रत्य हो गई है इस घटना में जो तहरीप राप्त हुई है उसमें ततकाल अभ्योग पंजी कर लिया गया है और इस घटना में शामिल जो मुख्य जात हुआ है कि जो मृतक अतुल सिंग है वो अभिवाहिक थे और अपनी बहन के यहां बवनियाओं खाना मीरगंज में निवास कर रहे थे और अपनी जमीन पूरी जमीन अपने हिस्से की वह बेचने वाले थी इस बात से उनका भतीजा सूरज नाराज था अपनी पैत्रि जमीन नबेच सकें इस घटना में अन्या साथ शंकलने में विधिक कारवाहि पी जा रही है सेस एक अभ्यूक्त इग्रफतारी शिखर कर ली जाएगी और अन्या अपिक्षित विधिक कारवाहि क्या नाम है आपका इतना अरान उपात है क्या घटना हुई कैसे क्या मामला है जमीनी विवाट था हुँ हुँ इनके भतीजे आये रात में दे लेटे हुए से यहां और उसका तुनिटू ने निकिया क्या क्या लोग का कैसी है अच्छा है अच्छा है तुरन उनको गोली मानने अबार एक गोली निकल कि जो हैं पहें जुनानत है उन्सको और रहने जाखना है अच्छिवाध रखेशना इन ना है कितने दिन से हाँ आना जादा रहते थे परावर जाते भी थे थे यहीं रहते हैं तो शाधी सुधा थे कि आविवाध इन कुछ तो